नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि रैबिसेक टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. रैबिसेक टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और रैबिसेक टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं? रैबिसेक टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है. रैबिसेक टैबलेट का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर बध़जमी होने पर खटी दकारे आने पर सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर रैबिसेक टेबलेत का उपयोग किया जाता है। इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर रेभिसक्ट टेबलेट को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये साइड इफेक्स ना हो। इसलिए आपका डॉक्तर रेबिसेक टवलेट को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेनी की सलाह दे सकता है। इसके अलावा रेबिसेक टवलेट का उपयोग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। रेबिसेक एक ब्रैंड नेम है। रेबिसेक टेबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रेबिपराजोल होता है। रेबिसेक टेबलेट 10 mg और 20 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि रेबिसेक टेबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में रेबिसेक टेबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में रेबिसेक टेबलेट की वज़े से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन, सिरदर्ध, शरीर की मास्पेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा रैबिसेक टैबलेट की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है. लंबे समय तक रैबिसेक टैबलेट का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक रैबिसेक टैबलेट को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B, 12, कैल्शिय आइरन और मेगनीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना रैबिसेक टैबलेट को दो सप्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार रैबिसेक टैबलेट को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। आस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखिली हो जाती है। रैबिसेक टैबलेट की वज़ज से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है। जब रैबिसेक टैबलेट का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से रैबिसेक टैबलेट को ले रहे हैं तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भ रैबिसेक टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंटेर होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर रैबिसेक टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह खारी पेट लेने की सलाह देते हैं रैबिसेक टैबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए रैबिसेक टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको रैबिसेक टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं रैबिसेक टैबलेट को ले सकती है या नहीं वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रैबिसेक टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबिसेक टैबलेट को लेने की सला दे सकता है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबिसेक टैबलेट को नहीं लेना चाहिए।